नमस्कार स्वागत है आपका online news इंडिया पर मैं हूँ नीलू व्यास आज चुनाव आयोग में दो राजियों के चुनाव की घोशना की है हर्याना और जम्मू कश्मीर अभी दुपहर में अभी थोड़ी देर पहले अनौंस्मेंट आया है कि जम्मू कश्मीर में तीन उचा गया था कि महाराष्ट में चुनाव क्यों नहीं हो उसकी घोशना क्यों नहीं हुई क्योंकि नॉमली हर्याना और महाराष्ट का चुनाव एक साथ होता है तो जिस तरीके की दलील राजीव कुमार ने दी उन्होंने कहा कि देखे बहुत सारे तिवहार है गरेश पितरपक्ष, दशेरा, दिवाली, इस वज़े से हम चुनाव की घोशना नहीं कर रहे हैं, तो चुनाव आयोग के इस दलील पर हम बात करेंगे और इसके अलावा, क्योंकि आज हमारे साथ बहुत खास मेहमान है, मोदी जी ने कल लाल किले के प्राचीर से दो तीन बातें तीसरा उन्होंने कहा कि एक देश, एक चुनाव की हम बात करेंगे, कल ही एक देश, एक चुनाव की बात की गई और अगले ही दिन देख लीजे, दिख रहा है ये एक देश, एक चुनाव की तीन फेज़े में आपको जमू कश्मीर में कराना पड़ रहा है चुनाव, जहा कामी साब आपका बहुत-बहुत स्वागत है थांकियू सो मच पर जॉइनिंग मेरा पहला सवाल सर यही है कि पूरे चुनाओ के दौरान लोगसभा चुनाओ के दौरान राजीब कुमार की आलोचना इस बात को लेकर हुई कि लेवल प्लेइंग फील्ड वो चुनाओ में नह जाए कि उनके जो सपोर्टर्स हैं उन्होंने जो प्रलोभन दिया वोटर्स को उसमें वो गिफ्ट माटते हुए नजर आए उनके सपोर्टर्स तो इस तरीके की बाते अब सामने आ रही है तो ऐसे में क्या कहेंगे कि यह चुनाओ आयोग जिसने की अभी जो तारीखों की गोश्रा हुई है आपको क्या लगता है कि महाराश्च का चुनाओ की घोश्रा आज हर्याना के साथ क्यों नहीं हूए? जी सर अब हम महाराष्ट्रा की है सब से मातोपून चुनाव क्यूंकि बाकी जो दो जगाहें हैं उनमें यह हार जीत विट्की आफर बहुत खम इतना होता नहीं है लेकिन महाराष्ट्रा में बंबे भी है और महाराष्टर में सारे विजनस की सारे चीज़ें ہیں तो एक महत्वपून है और इसके अब अब तो महाराष्टर में सिर्फ महाराष्टर में सिर्फ नहीं है उसमें सारा हिंदुस्तान के लोग वहां हैं तो इसलिए उसका बहुत मुत्पून इलेक्शन होने के बाद यह जो इन्होंने विलम किया यह ठीक नहीं किया क्योंकि जब क्योंकि जब हाउस को की जो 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 जितनी उसकी हाउस की जो पीरियड है वो तो खतम हो जाएगी फिर वहां क्या वह प्रेजेंट रूल चलाएगी तो मैं समझता हूं कि वड़ी संदे पैदा होगी और इससे हमारी जो प्रतिष्टा है और हमारी पार्टी की जो एक इस्टैंड है वो उसमें हम हमें नुक्सान होने वाला है क्या लगता है कि आद जानगूच कर चुनाव आयोग ने भोचना महराज के चुनाओ की इसने नहीं की क्योंकि यह पता था, और चुनाव आयोग को मोधी का आयोग बोला ही जाता है जिस तरीके की बाते उनके बारे में कई जाती है और आपने भी इसके पहले कई इंटेव्यूस में जब मैंने आपके साथ अलग-अलग प्लाटफॉम्स पर बात की तो ये बाते कई बार आई हैं तो जिस तरीके का एक नतमस्तक चुनाव आयोग हम देख रहे हैं तो ऐसे में आपको क्या लगता है जरूर पीमो की तरफ से या सरकार की तरफ से उनको निर्देशन गया होगा कि आप महराश्ट में चुनाव भी मत करवाईए क्योंकि ये जस्टिफिकेशन की तेवहार है इस लिए हम चुनाव नहीं कराएंगे ये अजीब सी बात है इसमें संदे की तो निश्चित है संदे संदे तो आधार नहीं बनती है परन्तु फिर भी संदे से एक वातावन खराब हो जाती है तो ये मैं समझता हूं कि मैं खुद दो बार महराश्ट्रा को रिप्रेजेंट किया हूं लोगसबा में बंबै से मैं दो बार जीता हूं लोगसबा के नहीं परन्तु एक गर्व के साथ लोग चुनाव लड़ते थे ये जो हुआ है और जो जिस तरीके से पार्टी की तोड़ फोड़ हुआ है इस सबसे लोग बड़ी दुखी थे और मैं समझता हूं कि ये जो संकेत देती है कि बारतिय जनता पार्टी की जो प्रमुक नेता ह है उनमें डर आ गई है कि कहीं हार जाएंगे तो फिर क्या होगा तो इसलिए मैं तो आग्र करता हूं कि हमारी पार्टी की निष्टा के लिए ये तुरंत इसकी गोशना होनी चाहिए और महाराष्ट्र में इलेक्शन सब के साथ परनी चाहिए तोड़ स्वामी आपने बड़ी बात कही आपने कहा कि दोनों राजियों के साथ महाराष्ट का चुनाओ भी होना चाहिए लेकिन जिस तरीके की तोड़फोड वहाँ पर मोधी और अमिच्छा जी द्वारा महाराष्ट में की गई उधर ठाकरे की सरकार को तोड़ा गया क् तोड़ फोड़ के बाद मोधी जी क्या महाराष्ट की जनता को मुझ दिखाने लाइक है किस मुझ से वो प्रचार करेंगे यह मैं कह सकता हूं कि मेरी जानकारी है जो महाराष्ट में मेरा जो पहुंच है उसके अनुसार ठाकरे जो हैं वो सबसे लोग प्रिया नेताब के उपर के आगे हैं और आगे की मुख्यमंत्री वो ही बनेंगे जावेदी निश्पक्स चुना होंगे तो उससे तो इनकी नैचरली वो ठाकरे कुछ भी हो गड़पंदन में हो किसी के साथ भी हो पर तो वो जहां तक हमारी जो सिधान्त है जो बीजेपी की सिधान्त है उसस उस पर अडिग रहे हैं बोलते रहे हैं तो इसलिए उनकी सारी हिंदोस्तान में उनकी पार्टी बढ़ सकती है यदि महराष्टर में जीतेंगे इसलिए उसको रोकने के लिए ही मैं समझता हूं कि यह तिग्रम हुआ है जी ड़्र स्वामी एक सवाल ये है कि कल लाल खिला क कि अगले दिन चुनाव और ठीक अगले दिन चुनाव आयों कहता है कि महराष्ट में चुनाव नहीं करा सकतेई जम्मू-कश्मीर कि इस एक फेजस नन चुनाव के जुम्ले को जी अब एक देश एक चुनाम उसमें तो अच्छाई होगा बारूंतु मैं यह कहता हूं कि जब इतने सालों के लिए हमने नहीं किया अब इसको इसके लिए बड़ी शोद करने पड़ेगी और संदान करने पड़ेगी उसके बाद इसको पेश करना होगा पार्लिमेंट में औ प्रदानमंतरी की बयान से हम कभी ऐसे चीजों को जल्दबाजी में करने के लिए सोच नहीं सकते हैं वे स्चाहिए भलना करफे छाहिए और किमिटी में जाना चाहिए परलिमेंट की कमिटी में तेरी लोगो को पुलनी चाहिए उनकी पूछताुच करनी चाहिए उसके बाद उनकी रिपोर्ट आएगी उस पर konuc今 पार्लिमेंट में यह गोव इंदिया गोविक जो भी थे हमारे पहले हमारे राष्टपती थे उनका बसका नहीं आई यह यह एक व्यापक मामला है इसमें पार्लिमेंट की पुस्तिती होनी चाहिए लेकिन आज क्या यह चीज साबित नहीं हो गई कि एक देश एक चुनाओ केवल और केवल एक जुमला है जो कल मोदी जी ने लाल किले से फ्लोट कर दिया है जी रोपर स्वामी नहीं जुमला हो ना हो पर तो इस तरीके से करना वो मैं समझता हूं तिग्णम है और मैं यह नही सब्सक्राइब ऐसे कुछ चीज लाए इस पर इतनी समय इतनी सालों में हमने सोचा नहीं उसको ज्यान में रखते हैं इस पर पूरा चरच kitty क dyspcly फिर भी में बहुत करने चाहिए फिर देश में भी इस पर चर्चा होनी चाहिए और उसके बादी इसको करना है वो एक कम्यूनल सिब्ल कोड है यानि कि संपरदाइक सिब्ल कोड है अब बीजेपी लेकर आएगी एक सेक्यूलर उनिफॉॉर्म सिब्ल कोड यह यह सेक्यूलर और communal होने लगा मैंने तो आज तक नहीं पढ़ा था और क्या मोदी जी डाइरेक्ट अंबेदकर साहब का और संभिधान का अपमान कर रहे हैं इस चीज़ को बोलका यह जो बिल्कुल सोच और शोद के बाद अनुसंदान के बाद यह ते हुआ था कि जो उनिवारिया निव बनाएंगे परंतु एक दिशा के रूप में उसको डारेक्टिव प्रिंसिबल में जोड़ देंगे तो उस में आज हमें करना था तो इसमें बैस शुरू होनी चाहिए थी यह प्रदान मंत्री की बयान से नहीं हो है तो मैं यह क्यों उनकी बातों को मानना चाहिए मैं तो कहूंगा कि इनिफार्म सिवल को इसको अब दुबारा देश भर में इसकी चर्चा होनी चाहिए और ठीक है नहीं होए किस तरीके से करना चाहिए उसके उस उसके बाद ही करना है इस परकार से करना मैं समझता हूं जैसे सोवेट उनियन में होती थी अब रश्या में होती है और चाइना में होती है वैसे हो रही है लेकि डॉक्टर स्वामी आपने कहा कि मोदी जी को ज्यान नहीं है समविधान का उनको आईडिया नहीं है कि कैसे यूनिफॉर्म सिवल कोड लाया जाए तो फिर इतनी बड के जो देस साल में या जोडसा साल चवड़ा बार अनों लाड कि रह से बूलिय, उसको देख के इनुमाने इमाम कहा कि मैं मा यूद सी हमारी ऐकानिमी को डबॉ막 रूسााभा दूंगा पांच सालम भूआ नहीं साथ यह करूंगा, वो करूँगा. कितने जुमला जैसे ही हो गया है इस से ज्यादा नहीं इतनी जुमले बाजी मोधी जी कल ये भी कह रहे थे कि देखे भ्रष्टा चार को मैं हटा दूगा भ्रष्टा चार को हटाने की मैं बहुत बड़ी कीमत चुका रहा हूं ये बोला नरेंदर मोधी ने, मैं आप से जानना चाही हूं, आप तो खुद भीजेपी के अंदर बैठे हैं, आखेर मोधी जी कौन सी कीमत कुका रहे हैं, ब्हश्टाचार को हटाने की कौन सी कीमत वो चुका रहे मेरी नैशनल इसमें जो मैंने सोन्या गांदी राहूल गांधी को बेल में रखा है। उसमें जो मैंने दस्तावेस मांगें अभी तक दिया नहीं, कोई आडंगा को किसी तरीके से लगाते रहते हैं, और मैंने तो प्रूव कर दिया, एक प्राइमा फेसी केस, मैंने एक संदे जो है, वो सही है, ये कानून के अनुसार मैंने सिद्ध कर दिया, और अब जो जब ट ये जो भी मैं मांगता हूँ, जो दस्तावेस सरकार के पास है, वो देना चाहिए, देते नहीं है, तो ये कौन सी बात कर रहे है, किस बात पर, चिदामन का भी यही है, एरसेल मैक्सिस में, कहने में एक बात होती है, करने में दूसरी बात होती है, लेकिन आपने जो कहा कि राहूल गांधी की जो सिटिजन्शिप का मामला है, आपने सारे दस्तावेस दिये, लेकिन ना आमिच शा ने सुद ली, ना मोदी जी ने सुद ली, ना राजनात सिंग जी ने सुद ली, लेकिन सवाल यह उड़ता है कि राहूल को फिर बचाने का काम मोदी जी क्यों कर र आमिच शा को लाए, तो राजनात का कोई दोश नहीं है इसमें, लेकिन इन दोनों का निश्चित तोर पर यह कैसी बात हैं कि जो हमारी होम मिनिस्टर थे उस समय राजनात, उन्होंने कारण बताओ नोटिस भीजा, उसका जवाब अभी तक नहीं आया, तो दो हजार उनीस में भेजा, आज 2024 हो गई, पांच साल, एक भी जवाब नहीं दिया उन्होंने, और ना इन्होंने कोई एक दुबारा उनको चिठी लिखी और का कि आंखिरी मौका दे रहे हैं आपको, और इसलिए आप नहीं देंगे तो हम अपनी कारवाई शुरू करते हैं, यह भी नहीं किया इन्होंने, क्यों, तो इसलिए मैं कोट में जा रहा हूं, नहीं तो वैज़े कोट में जाने की जुरूती नहीं है, लेकिन अब मुझे यह नहीं समझ में आ रहा है कि राहुल की citizenship का मामला अगर इतना संगीन है, जिसको लेकर आपने documents दिये हैं, तो हिच की चाहट क्य है मोधी जी के मन में, क्या राहुल का, राहुल को जब तक ये जिन्दा नहीं रखेंगे राजनीती में, तो क्या मोधी जी politically सवाइब नहीं कर सकते हैं, क्यों राहुल को बचाने में लगे हैं मोधी जी, अगर आप यह रहे हैं, राहुल के दस्तावेज आपके पूरे यह तो बड़ा गटिया बात होगी, दूसरा है कि उनको बचा सकते हैं, मैं तो यह जरूर जानता हूं कि जब यह शपत पहली बार मोधी ने ली थी, तो उनको और सोनिया के बीच में एक चोटी सी बात होई थी अलग से राश्टरवदी भवन में, तो मैं यह समझता हूं क कि वो समझते हैं कि कांगर्स की यह दो लोग विदेशी होने के कारण इनकी नेतित में है, तो फिर देश में आँखिर में, यह एक हमारे लिए फाइदा होगा, जो आलते जनता पांटी में हम जो अपनी राश्टर की इतनी दमदमा करते हैं, उसका फाइदा होगा, और इस लिए मैं समझता हूँ कि वो नहीं करने देते हैं, और यह भी है, मैं कहीं लोग कहते हैं मुझे, मैं नहीं जानता कि यह तुम्हें शरे नहीं जाना चाहिए, और इसी लिए वो इसको होने होने दे रहे हैं, ऐसे वो ऐसे भी लोग हैं, जो कहते हैं, मैं उसको seriously नहीं मानत हूं क्योंकि मैं कभी भी कोर्ट में जाकर इसको तेजी से कर सकता हूं और अब मैंने कोर्ट में फाइल भी कर दिया है और इसको मैं छोड़ने वाला नहीं हूं अब नाशनल हेरल्ड केस भी और यह जो राहूल गांदी की जो जो मैंने अभी केस फाइल की है कि उनकी सिटिज बार आपके कई इसमें करा हूँ कि Gina ने हमारी जमीन हरप कर ली उसको एक दिन भी कहीं भी पार्लिमेंट में भी नहीं बोला क्यों और ना में किसी ने उठाया भी यह भी मुझे आश्टेयरि होता है यह कांग्रेस पार्टि यह क्या है आप हर इंटर्व्यू में चाइना का जिकर करते हैं कि वही चाइना ने इतनी जमीन हड़ा पली लेकिन मोदी जी ना पार्लिमेंट में चर्चा करते हैं ना मोदी सरकार की तरफ से कोई कुछ बोलता है ना मोदी जी कुछ बोलते हैं वो तो यही कहते हैं ना कोई आया था ना आगे क्या है क्या Business Interest इतने ज्ativa बढ़ गए है कि जिसके चलते ही सारी चीज़े जो National Interest इसको नग herd सरकार में आप में बिजनेस में तो China घबी भी तैयार है लुक्व हमारी देश के अंदर गुसने में उनको बहुत सुविदा हो जाती है उससे तो वो कभी इसको बुरा नी माने और कुछ बाथ है कि ये जमीन को एक विवादम नहीं बनाये यह चाइना चाहती है और वो इन और कुछ न कुछ इनके उपर दबाव रगा सकती है और इसलिए वो चाइना आज चाइना को दोशी नहीं ठेरा रहे चाइना का नाम ही नहीं ले रहे हैं और चाइना को कहना चाहिए कि वही तो और मैं यह जो जवला नेरू के टाइम से हुई यह उसकी बात नहीं कर रहा हूँ यह चार साल पांच साल चार साल के पहले जो शुरूआत होई थी कि जो हमारे विवाद नहीं है जिसमें कोई विवाद नहीं है इसमें कोई सवाल ही नहीं है उसमें जो हमारी जमीन है उसको आकर उन्होंने हड़प लिया है और चार हजार साथ स्क्वेर किलो मीटर उन्होंने हड़प लिये और वो कुछ बोलते नहीं है कहते कोई आया है नहीं कोई गया है अब बात करते हैं हिंडनबर्ग रिपोर्ट की जो हिंडनबर्ग की दूसरी रिपोर्ट आई है जिसमें की मोधी अदानी और जो Securities and Exchange Board of India की चीफ हैं माधवी पूरी बुच उनका एक घाल मेल नजर आता है जिसमें Conflict of Interest है और उनके Husband के offshore entities में stakes हैं ऐसे में कोई भी सरकार होती तो आज सेभी की चीफ को कहती कि आप स्तीफा दे दो लेकिन मोधी जी और निर्मला सीता रमन दोनों कोई स्तीफे की बात ही नहीं कर रहे है माधवी पूरी बुच्चा राम से बैठी है वो सेभी में continue कर रही है उसका कारण क्या है सर ने मैं समझता हूं कोई भी सरकार होती तो तुरंट inquiry order कर ले कि यह जो रिपोर्ट आए इसमें कुछ सत्या बात है और इसमें सारी सी जो है जो सही है हम तो उसको कहेंगे चीक है इसको हम जांच करेंगे और सवाल भी पूछ लेंगे लोगों से कि भी तुम्हारे बारे ऐसा कहा है कि तुम्हें कुछ कहना है इसमें क्योंकि हम एक नया report बना रहे हैं इसके आधार पर ऐसे कोई कारवाई करनी चाहिए तो कारवाई कहना कि वह वदेशी है हम कुछ नहीं करेंगे यह भी ठीक नहीं है इसी लिए सजा होनी चाहिए यह भी ठीक नहीं है इसमें inquiry order करेगा कौन जब मोदी जी अधानी जी सेभी चीप जी सब आपस मे मिले हुए हैं तो इसमे inquiry कौन order करेगा नहीं इनको सिद्ध करना चाहिए ठीक यह भी करने कारे फच जाये तो यह तो आपका अनुमान है हम तो देखने चाहते हैं कि यह करते हैं कि नहीं अब यह नहीं करे तो यही मानेगे जो आपने अभी कहा है क्यों इतना डर रहे हैं इनको यह कोई सादा किसी रश्या या चाइना से आई हुई रिपोर्ट नहीं है जिसमें हम कह सेंदे हैं यह कॉमिनिस तो जूट बोलते रहते हैं यह तो जो लोग तंत्रे देश हैं उसने इसको तैयार की है इस पर वह भैस करने के लिए टयार भी है और कहते हैं कि आपकुछ हमारी तूटी निकालों गे तो बता दो हम हम उसका कुछ करेंगे तो इसलिए इस पतर चुक यह एं इसको इसकी इसको गाली देने की क्या जोरुत है। लेकिन आपको क्या लगता है कि मोदी जी की चुपी का कारण क्या है निर्मला जी की चुपी का कारण क्या है इस पर समझते हैं कि सब अगबार वाले चुप हो जाएंगे जब वो चुप हो जाएंगे तो ऐसे ही तो होते आया चाइना का मैं दुबारा उलेक देता हूँ, किसी और समय पर ऐसा हो सकता था, जवला नेरू के टाइम में हो सकता था, इंदरा गांदी के टाइम पर हो सकता था, नहीं हो सकता था, उस समय आ गई थी और सारा को खोल दिया गया था, आज मैं कहता हूँ कि कोई भोता ही नहीं ह कि वह उठाएंगे तो हमारी पीचे करें बढ़ जाएंगे तो मैं कहता हूँ हमारी राष्ट की सेवा करने के लिए उसकी रक्षा करने के लिए अज लोग ड़ने लग गए यही है सबसे बड़ा गिरावट हमारी देश में हो रहा है सिर्फ ब्रैंड मोदी की अगर बात करें लोग आज जब से चुनाओ की तारीखों की घोशना हुई है तो लोग ही कह रहे हैं कि भई अगर महाराष्ट बीजेपी हार गई जिसकी बहुत जादा प्रसिबिलिटी लग रही है हर्याना में विनेश फोगाट का जो आप विनेश के फेवर में नहीं जाते अगर हर्याना बीजेपी हार जाती है अगर महाराष्ट बीजेपी हार जाती है जम्हू कश्मीर चलिए मैं माननू कि किसी करद differente कैसे बनेगी मोदी जी कितना आगे चल पाइंगे अगर यह जो विदान में बैठेंगे हमें मजारिटी नहीं मिली तो हम सरकार में नहीं रहेंगे उल्टा उन्हों ने जो जिनका कोई सिधान से हमारा कोई मिलता नहीं है उन दोनों के हाथ जोड़ करके उनको लाए उनकी साथ उनको इतना पैसा दिया इस बचेट में क्या बोलूँ तो पब्लिक में ज्यादा आया है नहीं तो आप पद में रहने के लिए सरकार में रहने के लिए सत्ता में रहने के लिए इस प्रकार की गिरावट हो सकती है तो वो भी बीजेपी जैसे पार्टी जो एक सिधान्ट की बात करते आई है तिने दिनों से वह ही संकेत करता है तो मैं कहता हूँ कि कुछ भी करें मोडी आ मैं कहता हूँ कि हमारी पार्टी हारते रहेगी जब तक मोडी इसकी नेत्रत्व करते रहेंगे लेकिन ये बहुत strong comment है आपका कि मोदी जी बीजेपी हारती रहेगी जब तक मोदी जी इसका नेत्रित्व करेंगे आप आपको क्या लग रहा है आपने जब लोगसभा के चिनाव हुए थे उस समय भी आपने प्रिडिक किया था कि 230 सीटों से जादा बीजेपी को नहीं आएगी और उसी के असपास 240 सीटों पर बीजेपी सिमट गई अब क्या आपको आगे होता हुआ दिख रहा है क्योंकि समय अब काफी इलेक्शन आ रहे हैं जैनवरी और फेब्रेरी में डेली के इलेक्शन हैं अभी ऑक्टोबर नमेंबर में महाराष्ट जेन के चारकंड हर्याना ये सब चुनाव हो जाएंगे अब मोदी जी की जो शेल्फ लाइफ है अज प्राइम मिनिस्टर आप उसको कितने देखते हैं अब मैं मेरी मेरी आशा पूचा होगी तो मैं को तो आज ही चले जाना चाहिए तो मैं ध्यानता हूं कि हमारे पार्टी में अनेक लोग इस राइक हैं हमारे पार्टी के जो सं दुख व्यक्त किया है तो आज मैं सहता हूं कि जितना मोडी अपनी कारेकाल बढ़ाते जाएंगे उतना हमारी नुकसान बीजेपी के होगी कि हमें दुबारा उठने के लिए दस साल लग जाएगी लेकिन कई बार आप कई प्लाटफॉर्म्स पे इस बात को कह चुके हैं कि बीजेपी कभी भी राइज नहीं करेगी जब तक मोडी जी इसका नेत्रित्व करेंगे कई लोग ये सवाल करते हैं कि आप मोडी जी को इतना डिसलाइक मोडी जी से इतनी नफरत क्यों है आपके म हैं और सिधान्त यही है हिंदुत्वा मैं जनता पार्टी में अलग था थोड़े दिन के लिए जब यह अडल बियारी बाजपाई ने का कि मुझे बीजेपी में आने नहीं देंगे तो फिर मैं जनता पार्टी चलाते रहा है अब अद्यक्ष के नाते और मैं यही बात कहत साओं कि हमारे देश के लिए बविश्य के लिए बहुत यानि एक दुखत बात है लेकिन आपके हिसाब से मोदी जी और शास आपके लिए सिधान्तों का मतलब क्या है आप सिधान्तों को बहुत ज़्यादा तबजू देते हैं उसको वैल्यू देते हैं लेकिन आपकी बात को आज जो बाहर निकल रहे हैं यह सारे चीज नहीं को तो मैं अभी बोलने की इस्तिती में नहीं हूँ क्योंकि बहुरमाज आधार नहीं हैं आंकड़े नहीं हैं लेकिन मैं जरूर कहूंगा कि एक हमारी जो कानून व्यवस्ता है उसका एक उलंगन के जो हो रही है सब जगा हैं आंकिर में अडानी हो अडानी ने सारे कानून तोड़ी है कितने कानून को उन्होंने तोड़ी है और किस तरीके से उन्होंने कई चीजों को खड़ब किया जैसे बंबई के एरपोर्ट को खड़ब किया तो यह सारे होते हुए हम लोग को दुख होता है यह लोक्तंतर म में हूसकता है, हो सकता है, हो सकता है, पριν गर्वेडलीस्ट में हो सकता है पर हमारी देश में एक नियम के अनुसार जो हम कांट करनी के लिए हमने श्रबतो पर दिया है again अकरी सवाल आपसे करेंगे कि मोदी जी ने देष को और bakın किस हष्र पर ला खड़ा कर दिया है आपके इसाब से बेज़े पी का जो बल है वो है कारे करता और उस कारे करता को देने वाले में RSS का बहुत बड़ा योगदान है तो इसको इतनी जल्दी मिटा मिटा नहीं सकते हैं एक बार हुआ था जब वाटर भी आरिवाश ते थे फिर हम हार गए थे फिर दस साल के अंदर हम बापस आ गए और जब हमने शुरू की थे लोग हमारे 80 मजाग उड़ा होते थे और लेकिन एमर्जनसी आई तो हम हम रूलिंग पार्टी के हिस्सा बन गए तो यह जो कारे करता हमारे हैं उनको हम निराश बहुत नहीं करेंगे और उनको यह एक व साल हम काम करेंगे तो मैं समझता हूं बीजेपी वापस आ जाएगी इसमें कोई कि सब जगा में हमारे लोग जाए सारा देश में एक ही ओल इंडिया पार्टी आज देश में है वो है बीजेपी और उसका कमजोरी करना मैं समझता हूं देश के साथ गदारी करना लेकिन अकबार वालों के जादा जोगदान थी हमारे लोग जरूर पावर में आने चाहते थे और एक शक्तिशाली नितुत के लिए वह आशा करते थे और उस समय जो मोली का प्रपगेंड़ा उसके असर जरूर पड़ी आप धीर देरे पता लग रहा है कि चाइना के सामने खड़ कोई इसका विरोध में नहीं कर सकता जब हम हमारी कारण बंगलादेश बनी नहीं तो बंगलादेश कभी ने बनती और वहां कौन आ रहा है कौन आएगा हमारे हिंदुओं की ऐसे दुर्भा गया क्या नहीं हमारे हिंदुओं के साथ गुंडे बदमाशों नहीं किया उसका हम सेहन करते रहें उसी समय चले जाना चाहिए था हमारे फोज ले करके हिंदुओं को बचाने के लिए हमारी अधिकार है देखो इसरेल ने किया मोदी जी क्या इतने मजबूर हो गए है कि अब व किइस बात पर उन्हो ने जा किश्मीर में कुछ किया है 있어 कि जो किया आ कि जो जस तेजी से उन्हों ने स्र्जिकल स्ट्राइक की थी हम चाइना में वह कोई सेना की तरफ cocktail क्या की बाहती शोकी है और ऐसरे चाहिए नहीं भेजा है तो क्या मोदी जी की बातें अब क्या सेन मानी नहीं रही है क्या एक ऐसी situation आ रहे है जो मुझसे बात करते हैं सब दुखी है वो तो चाइना को उड़ा के भेजने के स्थिति में है हमारी strength इतनी है वो कहते हैं कि हमें दे दो हमने गल्वान में तो दिखा दिया चाइनीज को उस समय बंदू के उपयोग ने कर सकते शस चाइनीज की soldiers उनकी हदवद की यह सारा दुनिया जानती है तो हमारे लोग वो तो चाहते हैं वो military में इसलिए कि अपने जो शमता है वो दिखानी चाहते हैं और हम उनको बठा के कहते हैं नहीं नहीं कुछ नहीं अब चाइना आते रहे जा रही है अभी भी आ रही है अभ कभी ओदी जी को इतना बेबस इतना निरी इतना लाचार कभी देखा है जितना आप देख रहे हैं ने मैं आप पीछे देखने लगता हूं कि पहले क्या था उसमें मुझे लगता उसी समय मुझे संकेत मिल रही थी मैंने आंक बंद लिया बंद किया था अब तो यह अस्ते बंते गई इनोंने जो दुज्रात में भी किया कई चीजे मैंने अब यह देखा और उसको पड़ा उसको उसकी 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 आनुसम्दान की तो लगा कि मुझे मैं मैंने पता नहीं क्यों मेरा अंक बंद था इसमें मैं ऐसा नहीं समझता हूं कि वो सड़नली उनकी विक्रिती आ गई या गिर गए या खराब हो गए पैसा नहीं समझता हूं यह पहले से वैसे ही थे लेकिन हम उसको उस समय हमारी दिल में समय कारिकर्टा में यह कि किसी तरीके से कॉंगर्स को हटाना है और उसमें हमने कई चीजों को हमने माफ किया होगा और इसलिए आ प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी प्रदान मंत्री बने बीजेपी ने उनको प्रदान मंत्री बनाया क्या यह बीजेपी की सबसे बड़ी गलती है आप गलती नहीं कह सकते क्योंकि उसमें कौन था आडवानी ने कह दिया कि पाकिस्तान की फेवर में बोल दिया तो सारा दे नरिन्दमोडी तो हमने सब इसकी जेजगार की तो ये राजनीती में देखो महाबारत पड़ोगे तो अब दोखोगे कहीं कई जगाओं में इन्होंने विश्वास करके कुछ चीज मान ली और उसका उसका उनको भुगतना पड़ा तो वैसे हम भी भुगत रहे हैं बस उसके मानें कि हम बैठ जाएं या लेड जाएं या रोते-रोते मर जाएं यह नहीं हम अब इस एक पुनर उत्थान के लिए इस देश को बनाने के लिए बीजी को खड़ा करना है लेकिन आपसे आखरी सवाल है इसके बाद प्रोग्राम को मैं खत्म करती हूं कि जो 56 इंच वाले म उनका है यह तो एक आईने एक सिधान की बात है लोग तंत्र को मजबूत करना दूसरे देशों की जो कुकर्म है उसको विफल करना यह सारी चीजों बुद्धी का काम है और महां कहा सा है यह मसल का काम आ गया है यह इसको लाना ही दिखता है कि तुम्हारे में कोई नहीं चाहिए हमें तो विचारों में सोनना सही है कि यह विचार होनी चाहिए यह विचार नहीं होनी चाहिए ऐसा हमें सोचना चाहिए लेकिन च्छापपन इंच का सीना तो बहुत जादा गोधी मीडिया ने मोधी जी ने और उनके बीजेपी के लोगों ने उसको पपिल ठल है वो नहीं है इसे लोह घा जाते हैं जब हम पावर में आने वाले हैं तो बागी आ जाते हैं, फिर मसका लगाते हैं, हमोने तरे तरे की कहानी सुनाते हैं जिससे लोग भह जाते हैं तो यह यह होता है यह हमारी ल कखड़े होने में भी टर्टे हैं कि हमें खड़े होगे तो हमारी हूपर अंक्षन होगी तो हम क्या करेंगे अगर में आफनуск हो गए आज भी मैं समझता हूं कि बीजेपी में एक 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 मंचा में बात आ रही है कि अब इसको हम सेंड ने करेंगे और किसी को हरा कर फिर जीतना है तो हम अपने लोगों को हरा सकते हैं आखरी सवाल कि क्या बीजेपी के ही लोग अब मोदी को पार्टी से भगाएंगे उनको कहेंगे कि तुम चुटी करके और कुछ करो अब बहुत हो गया आपका यह ऐसे कहेंगे उनको अब भगाने की बात ऐसी तो हम नहीं करेंगे यह तो हमारी तो शिश्चाचार का सवाल है मोदी जी को हमारी सिधान्त की नेत्रत्व करने लाइक नहीं है क्योंकि उनका कोई ऐसा उनके विचार नहीं है जिसमें हमने देखा है कि वो किसी जगह में बैठ करके हमारी सिधान्त के लिए एक प्रवचंग करें अब देश का नेत्रत्व करने के लाइक नहीं रह गए वह तो कभी नहीं थे हम लोग उसमें पहले पैचाने नहीं अब पैचानते हैं चरी डॉक्टर स्वामी थैंक यू सो मच पर जॉइनिंग थैंक यू वेरी मच थैंक यू